हेलो हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त rajan verma आप सभी के सामने लेकर आया हूं एक नया वीडियो। जी हां दोस्तों, आप सभी को पता है कि आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की APS की लिखित परीक्षा थी, ठीक है ना। ये रहा क्वेश्चन पेपर। जो मेरा क्वेश्चन पेपर था वो सीरीज था सी, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सीरीज क्या है, सी है, ठीक है। तो क्वेश्चन का लेवल कैसा था सारी चीजों पे बात करेंगे कि आपका क्या कट ऑफ जा सकता है, shorthand कब होगा, सारी चीजों पे बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि आपका जो पेपर था, ठीक है, इसमें अटेंडेंस कितना रहा है। दोस्तों मेरी क्लास में अड़तालीस बच्चे, अड़तालीस बच्चों का अरेंजमेंट किया गया था, जिसमें से 25 बच्चे आए थे और तेईस, अ, 25 बच्चे नहीं आए थे और 23 बच्चे आए थे। ऐसे ही काफ़ी जगह का जब पता करने के बाद पता चला है कि जो आपका अटेंडेंस था वो आप कह सकते हो कहीं कहीं 40% था, कहीं कहीं 50% था और कहीं कहीं 45। तो एक एवरेज अगर हम लेके चलें 45% अटेंडेंस हम लोग, हम लोग लेकर चल सकते हैं, ठीक है। तो कितने बच्चों ने फॉर्म भरा था? 1,25,000 बच्चों ने फॉर्म भरा था। 1,25,000 में से अगर देखा जाए तो कितने बच्चों ने, अ, पेपर दिया होगा, तो लगभग लगभग आप कह सकते हो कि 50,000 बच्चे यहाँ पे अपीयर हुए हैं, ठीक है। 50,000 के आसपास बच्चे अपीयर हुए हैं। ये हो गई अटेंडेंस की बात। अब बात करते हैं कि सर आपका सेंटर कहाँ था। ये बात करने वाली बात नहीं है, लेकिन मैं बताऊंगा आप सभी को। मेरा सेंटर लखनऊ में, अ, आपका था, क्या कहते हैं, सिंधी विद्यालय गर्ल्स कॉलेज में था, ठीक है। और दूसरी चीज़ अब बात करते हैं कि पेपर का लेवल कैसा था। तो पेपर का लेवल देखिए, सीरियसली बता रहा हूँ, मैंने कोई तैयारी नहीं की थी, ना मैंने जीएस पढ़ा, ना मैंने कंप्यूटर पढ़ा, ना मैंने हिंदी पढ़ा, कुछ नहीं, क्योंकि मुझे shorthand नहीं आता है, ठीक है। सीधी सी बात, आप लोगों का एनालिसिस करने के लिए पेपर दिया है, मैं क्वालिफाई भी नहीं होऊंगा, ठीक है ना। अब बात, अच्छा अगर आप जानना चाहते हैं मेरे नंबर कितने आए, तो मेरे 88 मार्क्स आए। कितने? 88 मार्क्स। पेपर का लेवल मैंने देखा कैसा है। अब देखिए यहां पे मैं बात करता हूं, जो बच्चे इसकी ढंग से तैयारी कर रहे थे, shorthand आता है, लेकिन रिटर्न के लिए भी उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ाई की, M S Excel, power point, सारी चीज़ों को पढ़ा और क्या कहते हैं, हिंदी को अच्छे से पढ़ा, तो उनके जो मार्क्स हैं थोड़े से ज़्यादा होंगे, ठीक है, क्योंकि उन्होंने अच्छे से इसकी तैयारी की है। मेरा फोकस ये नहीं है, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि हिंदी के बारे में। हिंदी का जो, उम, सेक्शन था वो मतलब ऐसा था कि बच्चे वहाँ पे आराम से हिंदी में 40 नंबर स्कोर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, निगेटिव करने के बाद, ठीक है, निगेटिव करने के बाद 40 स्कोर कर सकते हैं। और बात करते हैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर में कुछ क्वेश्चन ऐसे थे कि हाँ वो कंफ्यूज, कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे थे, ठीक है, लेकिन जिन्होंने अच्छी तैयारी की है वो हिंदी में लगभग लगभग, अ, सॉरी कंप्यूटर में 30 से 32 क्वेश्चन आराम से कर ले जाएंगे। 30 क्वेश्चन अगर आपके कंप्यूटर में सही हैं, 40 क्वेश्चन आपके हिंदी में सही हैं। अब बात करते हैं जीएस की। जीएस का जो लेवल आया था वो इतना, इतना आया था कि अगर आपके निगेटिव ज़्यादा ना हो तो भी आप आराम से बाईस चौबीस बाईस चौबीस क्वेश्चन आराम से कर सकते थे, ठीक है। बाईस चौबीस क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो। तो अगर हम बात करें यहाँ पे कि इनका कट ऑफ क्या जा सकता है, तो आप देख लो 40 नंबर हिंदी में आप लेके चलो, 40 और 30 नंबर कंप्यूटर में, 40 30 70 हो गया, और इसमें 70 20 90, ठीक है। तो ये 90 एक एवरेज मार्क्स है, लेकिन जो बच्चे तेज होंगे उन, उनके मार्क्स तो ज़्यादा आएंगे ही आएंगे, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे एक चीज़ और है, 15 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा, 328 पोस्ट है आपकी, 15 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा, 4920 लगभग 5000 बच्चों को शॉर्ट हैंड के लिए बुलाया जाएगा। तो जिनके मान लेते हैं 100 के ऊपर नंबर, बहुत से बच्चों के 100 के ऊपर भी होंगे, बहुत से बच्चों के पंचानवे होंगे। तो अगर हम एक एवरेज लेके चलें जो कट ऑफ क्या जा सकती है, अगर आपको इसका आंसर की नहीं मिला है तो मैंने इसका पूरा आंसर मतलब टिक कर लिया है, कैसे किया है, सब कुछ सर्च करके किया है, कौन सा सही है कौन सा नहीं, हिंदी कंप्यूटर सारा मैंने सर्च करके सही टिक किया है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को इसका आंसर की डाल दूंगा कि क्या आंसर, क्या कौन, किसका कौन सा आंसर सही है, ठीक है ना। जीएस का भी पूरा आंसर डाल दूंगा, तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कट ऑफ क्या जा सकती है। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग जो है शॉर्ट हैंड बुलाने के लिए 5000 बच्चों में इनका जो कट ऑफ हो सकता है, ठीक है, कट ऑफ हो सकता है, अगर मैं देखूं एक एवरेज लेके तो जनरल कैटेगरी की अगर मैं बात करूं, जनरल कैटेगरी नब्बे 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 मतलब 90 मार्क्स, अगर उनके 90 मार्क्स, अब, अब थोड़ा सा अगर हम इसको रेंज में लेके चलें तो 87 से 87 से और 95 के बीच में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं, मतलब 87, 88, 89, ठीक है, 90 के आसपास आ रहा है, 92, 94, ठीक है, तो आप अगर 80 के प्लस हैं, सॉरी 87 के प्लस हैं, 87 से अगर आप ज़्यादा हैं तो शॉर्ट हैंड की तैयारी करिए। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं जो कह रहा हूं उसको ध्यान रखिएगा। अगर आपके 85, 86 के ऊपर हैं, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं, तो आपको शॉर्ट हैंड की तैयारी शुरू कर देनी है, ठीक है, बिल्कुल। अगर अग, नया बच्चा नहीं, नए बच्चे को नहीं शुरू करना है, जो पहले सीख रहे थे उनको शुरू करना है, ठीक है, वापस से अपनी स्पीड पकड़नी है, सीखने वालों का काम नहीं है। अभी मैं बताऊंगा कि आपका शॉर्ट हैंड कब हो सकता है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे अब जन ओबीसी कैटेगरी के लिए, तो ओबीसी कैटेगरी अगर मुझे लगता है कि अस्सी अस्सी से ज़्यादा और 85 के बीच में अगर है तो वो शॉर्ट हैंड के लिए कॉल आ जाएगी, ठीक है। तो ये अब, अब कोई ये नहीं कहेगा कि सर फीमेल कैटेगरी का बताइए और मेल कैटेगरी का अलग, तो सिंपली मैंने बताया मेल फीमेल कैटेगरी को एक साथ बताया कि जनरल कैटेगरी अगर 87 के ऊपर हैं तो तैयारी शुरू करें, बिल्कुल तैयारी शुरू करें, और ओबीसी कैटेगरी अगर 80 के ऊपर हैं तो तैयारी शुरू करें, और अगर एससी एसटी में कोई आता है तो एससी एसटी में जो बच्चे हैं वो 75 या 74 के ऊपर भी हैं तो वो तैयारी शुरू कर दें। इससे नीचे मुझे नहीं लगता कि कॉल की जाएगी, क्योंकि पाँच ही हज़ार बच्चों को बुलाना है और बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको शॉर्ट हैंड नहीं आता है, लेकिन उन्होंने पेपर दे के अच्छा स्कोर किया हुआ है, ठीक है। तो आप ये मान के चले, बिल्कुल एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अनरिजर्व कैटेगरी 87 के प्लस अगर हैं तो तैयारी करें। हाँ, नीचे कमेंट करिएगा कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। अगर आपने अपना मिला लिया है कितना है तो आप नीचे कमेंट करिए। मैंने बताया मेरा 88 क्वेश्चन सही, मतलब निगेटिव 1/3 निगेटिव मार्किंग है, निगेटिव करने के बाद बता रहा हूं मैं, 88 मेरे आए हैं, ठीक है ना। तो आप भी अपना निगेटिव करने के बाद बताइएगा। और मैं एक गूगल सीट क्रिएट कर रहा हूं, ठीक है, गूगल सीट क्रिएट कर रहा हूं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आपको कमेंट करने की जरूरत नहीं है। गूगल सीट को आपको फिल कर देना है, जिससे कि पता चलेगा कि क्या कट ऑफ है, ठीक है ना, एक क्या कट ऑफ जा सकती है। गूगल सीट जरूर फिल, फिल करिएगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने दे दिया है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे भी अपना गूगल सीट मैं वहां पे शेयर कर दूंगा। तो APS के बच्चे जरूर से जरूर गूगल सीट को फिल करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें कि वो भी गूगल सीट को फिल करें, कितने मार्क्स बन रहे हैं। बात करते हैं शॉर्ट हैंड कब हो सकती है। तो दोस्तों शॉर्ट हैंड जो है अभी जो मैं बता रहा हूं, आप इसको 80% मान के चलिए, मई में पंद्रह बीस के आसपास आपका हो सकता है। तो अभी आपके पास कितना टाइम है? अभी आपके पास जनवरी में 20 दिन है, 20 दिन से ज़्यादा है, तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो आप कह सकते हो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, करीब करीब आपके पास 100 दिन है, ठीक है, तीन तरीका नब्बे, तो करीब करीब 100 दिन है। तो आप अपनी प्रैक्टिस को बिल्कुल, आप ये समझिए 4-5 घंटे से काम नहीं चलेगा, आप 6-6 घंटा केवल शॉर्ट हैंड पे लग जाइए, ठीक है ना, बस आप लगे रहिए, मैं आपके साथ हूं। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, बड़ी मेहनत से बड़े प्यार से आप सभी के लिए वीडियो लेकर आया हूं। अगला वीडियो मैं आप सभी के लिए आंसर की डाल दूंगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care, okay bye.